आए आए पिस वेल्कम बेख टो आए चैनल थिस सब्सक्राइब स्थाडीज अँड़र अज अधिस्थ करने वाले हैं इंडिया एंड एजिट एप लेशन्स एड इस वीडियो का मेंड परफस यह है क्यों कि आपको पता है कि 26 जैनवरी रिपब्लिक देपर आपके जो इजि इनका स्टेट विजट था यहां पर एन इन उने रिपब्लिक डे में पाटिस्पेट किया था यह गैस्ट ऑफ और ओनर थे यहां पर इंडिया में इसका एक हिसरीकल बैगरां देख लेंगे इंडिया एंड एजब्लेशन का प्लस हम देखें गें कि इस विजट का क्या ओकम रहे फ्र इक्जामपल इन्होंने अई सब्सक्राइब करने वाले हैं सो स्टार्ट करते हैं आपके वीडियो पहला पॉइंट है जो हिस्ट्री ऑफ इंडिया एंड इजब लेशन वो डिसकस कर लेते हैं सब्सक्राइब कि जैसे क्या पता है कि जो बिनदुसार थे मैं से यह इंचल में थी में विडियो चींड या इससे पहले में देखा है कि बिनदुसार है उनको ग्रीक को दो कहते थे अमित्रचैत प्रिक ओर अमिर्फ्गात यह शो करता है कि आपका जो बिंदुसार है, इनका जो रीज थी आपकी ğimका इनका रिलेशन्स कापी, ग्रीक तक थे, ग्रीक तक की डेनस्टीत तक थे वैसे यह आपके जो अशो का है यह अपनी कुछ एक जो इनके रॉक एडिक्ट س है एजिप्ट एंड जो इंस्टांस दिखता है आपका इंडिया एजिप्ट रलेशन्स का वो दिखता है आपके दूरिंग मॉर्डन टाइम्स विच विच वास बिटूइन साध जाग लोल एंड महत्मा गांधी एंड यह जो बात करते हैं आपके जो आपके रिस्पेक्टिव क मिलें इन दोनों कंट्रीज को एजिप्ट एंड इंडिया को मैं एक थोड़ा से एक बैक्राउंड दे देता हूं कि आपका फॉर एक्जम्पल जो साध जगलोल थे यह आपके वफद पार्टी के जो लीडर थे उस टाइम और उस टाइम आपका जो एजिप्ट था वो एज 1922 में इन्होंने एं ब्रीटेंस से मिंडेपेंडेस यहां पर मोनार्क एस्टैब्लिश कर लिए थे मनार्क एस्टैबलिश करलिए थे रूर रूहलूल हो गा फॉरजपल मैं इसको एक रपकर लेता हूं ताकि आपको खलेयर दिल सकें कि अज़िए कि अज़िए कि इनको सेमी इंडिपेंडेस मिल गई थी एंड मुनार के हां के रूलर बन गए थे एंड यहां पर ब्रिटेन की आर्मी भी उस टाइम स्टे कर रही थी यहां पर एजिप्ट में एंड में रीजिन उसका यह था कि ताकि यह स्वेज कनाल कि इसके ऊपर थोड़ा से कंड्रोल रख सके तो यहां पर ब्रिटेन की जो आर्मी थी वह यहां पर थी उस टाइम अपर एजिप्ट की जो आर्मी थी वह परशान हो गए थी कि यह कभी मतलब जो ब्रिटेन की जो आर्मी है यहां से एजिप्ट से निकलेगी तो यह क्या करते हैं कि जो किंग होते हैं उस्टाइन एजिप्ट के जिनका नाम था फारुक कि उनको डी थ्रून कर देते हैं एड एजिप्ट को रिपब्लिक वो कर देते घोषित कर देते हैं कि एंड इनके जो एक मोस्ट प्रॉमिनेंट जो रूलर थे जो फेमस कापी थे जिनका नाम था कर्लन नासीर अंतर जो इंस्टांस आपको दिखता है इंडिया एजिप्ट रिलेशन का वो दिखता है आपको दिवरिंग देन नौन एलाइन मुवमेंट और उस्टाम जो एजिप्ट के प्रेसिडेंट थे उनका नाम था गमाल अब्दुलनसीर और इंडिया का प्राइम मिनिस्टर थे अफ्टर दे सेकंड व्ल्ड वर्ड जो आपके कुछे कंट्रीज थी एशिया और आफ्रीका की वह के क्लोनियन पावर से आपके इंडिपैंडेंडेंस गेन कर रही थी और वर्ड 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 इंड दौरान मैं सेकंड के बात जो आपके आपका कोल्ड वर्स स्टर्ट होता है जो था आपके बेट्वेंड ऊ-स-a-a-nd---- उ-s-s-r सो जो आप न्यूव्ली कंट्रीज ज़ो अपके हिन्डेपेंदेस्ट गेन रही थी उनके पास एक न्यव प्रोग्लम फ्रेस होती और वो प्रोग्लम थी कि इसकी वास तो से उस्स और यूद आ decision making इसको kontrol काने में काफिय डिफिकल्टी में में कर दिफिकल्टी हो रहे थी उनको यह जो निवली इंडिपेंडेंडेंट कांट्री थी तो एफ कम वन वाम में विजन ये बितान ओन नालेंड मुवमेंट का कि यह आपका वर्ल पीस एस्टैबलीष हो सकें प्लस ग्रोथ एंड डिवलोप्मेंट अस्टैब्लिश की जा सकें कि प्लस आपका जो एक मुवमेंट था अगेंस्ट एक्स्प्लोइटेशन और इसके जो सब्सक्राइब थी वो थी आपके बल्ग्रेट कॉंफरेंस इन 1961 और यहां के चुप पांच यू रूलर थे वो पांच यू लीडर्स थे वो काफी इंपोर्टन है पर एक्जामपल जोसफ ब्रोज टीटो अफ युगोसलाविया और गमाल अब्दुलनसीर आफ एजब्ट एंड जालनाहल नहरू आफ इंडिया और कवामिन नक्रूमा ओफ घाना एंड सुकर्णौ आफ इंडोनेशिया बेसिकली यह इन पांच लीडर्स का ही थोड़ा सा एक कह सकते हो आप इनकी कि का माइन था कि यह जो मुमेंट है यह इस्टैबलिश हो फोर जो इंस्टांस आपको दिखता है इंडिया ने एड किया था एजिप्ट को कि एंड वार का जो में रीजन था वो था यह कि आपको यहां पर सीरिया जो कंट्री है यहां पर बात एक पार्टी थी जिन्होंने अपना कंट्रोल है वो इस्टैबलिश कर लिया था एंड बात पार्टी के जो में अब्जेक्टिव थे वो थे आपका अरब यूनिटी अरब सोशलिस्ट अगर्ण एंट इंटिम्पिरियलिजम यह इनके कुछ एक प्रिंसिपल से या फिर अब्जेक्टिव कह सकते हो अरब यूनिटी का मतलब यह है कि आपके जो मिडलीस में जो कंट्री से उनको यूनाइट करना था और अरब सोशलिस का मतलब यह है कि आपक अरब कंट्रीस में जो आपके लोग रह रहे हैं उनकी कंडिशन से इंप्रोफ हो सके एंड जो एंटिम्पिरियलिजम था इसका मतलब यह था कि आपके आउटसाइड जो पावर्स थी आपके मिडलीस से आउटसाइड की पावर्स की उनका जो कंट्रोल है यहाँ पर रिड सब्सक्राइबलिश हुई थी एंड एजिप्ट में आपके जो कलन नासीर थे इनके भी कुछ एक ऐसी ही मोटिफ्स थे फोर एक्जामपल इन्होंने इनके दोरान यहाँ पर लैंड रिफॉर्म्स हुए थे और यहाँ पर आस्वान डैम से आपको एक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जा सकती थी एंड प्लस यहाँ पर आस्वान डैम से आपको यह इरिगेशन में भी काफी हल्क पर रहा था और तो बेशिकली जो इनका जो मोटिट साकल नासेर का वह आप था थोड़ा से यह सोशलिस्स की तरफ उनका थोड़ा से जुकाव जा रहा था था इन्होंने क्या किया यह चाहते थे कि कि यह तीन你要 countries इराक एन असी चाते थे कि जो कि यहाँ पर है इसराईल में उस ने कंट्रोल कर दिया इसको इसको हरा कर इनको उसको हारा कर यहां पर यह चायते थे कि प्लेस्तिनियन पीपल सले यहां पर जो की अरब पॉबलेशन है कि इनके लिए यहां पर मतलब उनके लिए पाल आधि रहे थे सो क्या करते ये पंडरी एकल अपने लीघ्ट इरिया bilang क्रांप पर अपने जो प्रूप्स है ख्यां कि टैबिश नहीं पर इसराइल क्या करते है इसरें इंशका इमलि Ting नण इंक जो टर्व महले ईराक इशनक के ब्रव ने आपकोछ रहनों जो इस बहुत के दरान आपने इंडिया ने थोड़ा से हेल्प किया था कि यह आपका 75th year of establishment of diplomatic relations between इंडिया एंड एजिप्ट था अब इसके बारे में डिसकस कर लेते हैं इंडिया एजिप्ट की जो bilateral relations है उसके बारे में थोड़ा से डिसकस कर लेते हैं सो जो हमारे जो बीच में आपके bilateral trade था वह आपका start हो गया था since 1978 under the most forward most favored nations category इसमें आपका यहां पर bilateral trade हो रहा था इंडिया एजिप्ट के बीच में आपका bilateral trade है वह हमारे इंडिया एंड एजिप्ट के बीच में वह है आराउंड 7.26 billion in 2021 and 22 इन के बीच में आपका जो ट्रेड है वह आपका आराउंड 7.26 billion जिसमें आपका जो Egyptian यह जो ट्रेड है आपका trade mostly आपका balance है इसमें ना तो आपका ज्यादा किसी का deficit दिखता है ना फिर mostly आपका stable है so इसमें जो आपका इंडिया Egyptian exports की बात करें जो इंडिया के लिए है वो है आंडिया इंडिया इजिप डिलेशन की बात करें तो इंडिया इजय्प रिलेशन्स है वो आपके mówpro öği है रहां मुव होगी है तू स्रेटिक पार्टनर्शिप और यह जो पार्टनरशिप है आपकर फोर पिलर्स को पर फोर ब्राड पिलर्स के पर फोर एक्जामपल हम इन से इजब्सकारचियों करेंगे है ओन पॉलिटिकल एंड स्कूर्टी रिलेटिट इशूस प्लस एकॉनोमिक इंगेजमेंट प्लस साइंटिफिक एंड अक्याडमिक कोलाबरेशन प्लस पीपल टूपीपल कॉंटेक्ट अब हम इसको थोड़ा सा डिसकस कर लेते हैं इन सभी पीलर्स को ब्रॉड पीलर्स को अगर इन फूर पीलर्स की बात करें तो सबसे फस्ट जो पिलर है वह आपका पॉलिटिकल एंड स्कूर्टी रिलेटिट पिलर याँ आपका थार्ड विसित ता एजिप्सेडन का इससे पहले का सो विजट था वह थापका डोसरोलह में और उससे जो पहले का विजट था वह conversation मैंट की बात करें की इंडिय कौन से कौन से इशुसस्याओ का पार्टनर्रिप करने वाले है इजिप्स के तो है फरस्ट है आपका जैसे की डिफैंस ट्रेनिंग हो गया him आप्डिग्या से टम करनेवाले हैं स्कुर्ट ना स्टेडिक पाटनर्सिप करनेवाले हैं प्लस साइबर स्ग्योटी प्लास काउंटरिंग रेड रेडिकलाइजेशन एंड इंडिया एंड जो एजिप्ट है आपके जॉइंट एक्साइज करने वाले हैं फॉर एक्जाम्पल साइक्लोन वण इन सभी मैटर्स पर आप के जो इंडिया एजिप्ट है वो इनकी पार्टनेशिप रहेगी एंड जो पेलर है उसका नाम है एकोनामिक एगेज्मेंट एंड जैसे कि हमने पहले डिसक्स किया है कि जो इंडिया एजिप्ट के बीच में जो बाइलेटर ट्रेड है वो है आराउ पर फोकस करेंगे फर एक्जांपल रिन्यूवल्स हो गए फार्मसुटिकल्स हो गए आईटी हो गया इंफ्रस्रक्ट्रक्टर डॉलपमेंट इन सभी सेक्टर्स के उपर फोकस रहेगा इनका इंडिया एजिप्ट का एंड प्लस जैसे कि आपको पता है कि कोवेट कोवेट के दरान आपके जो सप्लाइचेन है काफी एफेक्ट हुई थी सो इंडियान एजिप्ट कोशिश करेंगे कि एक रिजिलियंट सप्लाइचेन बिल्ट कर सकें और फूड फूड फर्टिलाइजर्स एंड एनर्जी एंज थर्ड जो आपको पिलर है वो है आपका साइंटिफ एक साइन्टिफिक आपका इंकिंग बीच में आपका लिंकेज बड़े प्लस इनके बीच में कनेक्टिविटी रहे है मतलब फूर इंसेकर के ओपर आपके इंडियान एजिप्ट मेंजर फोकस रहेगा फूर एसमपल ट्यूरिज्म हो गया एर कनेक्टिविटी हो गया प्लस सो के सो केसिंग इच अदर कंट्रीज कल्चर इनके ओपर फोकस रहेगा इंडिया एजिप्ट का एंड प्लस इस विजट के दारण आपके पांच MOU भी साइन हुए है फर एक्जामपल फस्ट जो है वो है आपका सर्ट तो सर्ट सेकेंड है आपका जनरी जनरीक आईटी बेस कोपरेशन उनके ओपर भी आपका MOU साइन हुआ है प्लस जो थर्ड जो आपका है वो है आपका मीडिया इंगेजमेंट फॉर्थ है कल्चर फिफ्ट है यूथ मैटर इन सभी मैटर से लेटे आपके इंडिया एजिप्ट के बिच में MOU साइन हुए है so friends that's it for today and if you think this video was useful to you then do like, share and subscribe to our channel so we can get motivated to make more such educational videos till then keep studying and keep working hard we will meet you in next video